तो सफर होने वाला है धवा के दार क्योंकि सफर है दिली से मुंबई का बागी यार बस देखो यार कितनी शान्तर है स्वागत है आप सभी का दिली मुंबई एक चीज देखके ना इस एक्सप्रेस पे मेरा दिल बहुत जादा खुश हुआ इस बस में वाश्रूम भी मुंबई में तो पूराव राजपोत और फ्रेयल अडवेंचर गूड इवनिंग फिरम पेश परेकुन नहीं बस जनी और आज की बस जनी ना बहुत ज्यादा धुए तर ओने वाले क्योंकि आज मैं टैबल करने वाला हूं दिली से मुंबई तो पूरे यूटूब पे ना आपने जनी नहीं देखी होगी जो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं डिस्टेंस की बात करें तो आइगेस चौदर सोग किलोमेटर के असपास हम करने वाले क्योंकि करेंट में अगर बात करें ना तो मुंबई जाने के दो रास्ते एक वाया एमदाबाद होके जाता और यह प्रैक्टिकल भी लगने लगेगी वैसे आपको बता दूंकि आज मैं जन्नी करने वाला हूं अशोग मंसौर की एसी स्लीपर बस में तो सफर होने वाला है धमागेदार क्योंकि सफर है दिल्ली से मुंबई का बस हमारी रवाना होगी तीस हजारी दिल्ली से प्रस्था कि अभी मैं पहुंच गया हूं खन्ना मार्किट तीस हजारी और अशोग ट्रेवल मंसौर के अगर ऑफिस की बात करें तो उनका ऑफिस है शौप नंबर 95 में बागी यार बीड़ बार देखो काफी बीड़ वार्यां तीस हजारी में रहती है देख रहे हो बहुत रशा है वीडियो बनाने भी ना यहां पर थोड़ा दिक्कत हो जाती है बागी बात करें आज के सफर की तो आज हम उसी बस में सफर करने वाले हैं जिसका सफर हम आपको दो महिने पहले दिखा चुके है दिल्ली से इंदौर तक काफी शांदार यह बस है स्लीपर बर्त इसमें कमफ सबसे खास बात यह है कि इसमें वाश्रूम भी और उससे भी खास बात यह है कि इसमें हमारे ड्राइवर साब भी रहने वाले जो दिल्ली से इंदौर की बश जन्नी में हमने आपको दिखाए थे मिस्टर पारुक जी कैसे हो सर लगा नीता इतनी जल्दी को लाकात हो जाए आज मैं अपनी वाइफ के साथ सफर कर रहा हूं वाइफ का काफी टाइम से मुंबई घूमने का मनसा तो मैंने क्यों ना आज वाइफ के साथ जन्नी करी जा है तो जी वाइफ ऑल्लेडी अंतर बस के अंतर बैठ चुकी है तो चलिए मैं भी आ से करता हूं बस में बोर्ड और निकलता हूं मुंबई की तरफ लेकिन आपको पताएगी आपको कहीं नहीं लिकरना होता क्योंकि मैं आपके सामने पेश करने वारा हूं एक और वैतरीन बस जन्नी दिल्ली से मुंबई की तो जी फाइनली बस में बोर्ड कर लिए बस अंदर से देख लो कुछ ऐसी दिखाई देती है पहले भी आपको दिखाई थी दुबार से आपको दिखायता हूं बागी इदर कुछ आपको बैठने के लिए चार सीट मिल जाती है और बागी जितनी भी स्लीपर बर्थ रहती इसी कुछ बर्थ अंदर से दिखाई देती है इसी ब्लोर्ड सापको मिल जाते हैं बैक रेस्ट यहां पर मौजूद है फोन होल्डर है चार्जिंग सौकिट वहाँ पर और बागी अशोक टैवल मंट सौन की तरफ से यहां पे पिलोग रा दिये गये हैं इधर सामने दिये तो जी टाइम होगे 6 बचके 25 मिनट और हम पहुंच गये हैं अभी करोल बाग यहां पर बीएक बोर्डिंग पॉइंट रहता है लेकिन बस यहां पर रुकी नहीं है हो सकता है यहां से कोई पैसेंजर वगरा ना हो लेकिन इसके लिए जितने भी बोर्डिंग पॉइंट हो लास टाइम जब मैंने इस बस में सफार करा था ना दिल्ली से इन दौर तक का तो उस टाइम ओल्ड एनच-48 से बस होके गई थी मतलब दिल्ली मुंबई एक्सपेसवे से बहुत ही कम टाइम में कर पाएं तो सोना से पकड़ेंगे दिल्ली मुंबई एक्सपेसवे और पहुचेंगे दोसा अब दोसा से इंटरचेंज लेके हम पहुच जाएंगे जैपूर जैपूर के बाद हम पहुचेंगे किशंगर, भीलवाडा, नीमश, मंसौर, उज्जेन, इंदौर, धुले, माले गाउं, नाशिक और पहुचेंगे मुंबई बाकी और भी जितनी सीटी या और भी जितनी जगह इस जन्नी के दोरान पढ़ेंगी कोशिश करूँ उनको कव बागी इडिंग लेंग के लिए बटन दिया गया है देख लेते हैं अभी हम पहुंच गए है धौला कुवा और धौला कुवा के बाद ना बेसिकली हमारी एंट्री हो जाती है एनच 48 यानि नैशनल हाइवे 48 पे जो कि इंडिया का सबसे बड़ा तीस सा नैशनल हाइवे इसकी करीबन 2700 किलोमीटर बट में बाद यह है कि हम यहां से एनच 48 पे एंट्री नहीं लेंगे बलकि हमने धौला कुवा से पहले ही लैब डैबर्जिन ले लिया में भी किसी मंत्री बगरा के आने के विए से रूट को डैबर्ट कर दिया है दिल्ली से जर्णी और ऐसा ज तो अब हम पहुंच गए उस पॉइंट पे जहां से लेफ डैबर्जिन लेके हम एंट्री करेंगे गुडगाओं सोना रोड पे और पहुंचेंगे सोना में एक विलेज जिसका नाम है अलिपूर और वहां से एंट्री लेंगे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे पे यह द अब कर दो वाटर बोटल तन्यवाद भी आ बाध बहुत आपका अलो कहा जारें आप से मिल कर बहुत अच्छा लगा वाई जो वाटर बॉटल ना सारी चिल वाटर बॉटल दी है बसमेर ऐसा बहुत ही कम होता है कि ठंडी पानी की बुटल आपको मिल जा तो यहां पर जो तुझी टाइम होई दस बच के तीस मिनट और बस ने फाइनली डिनर होड लिया है दिल्ली मूंवे एकस्पैस वेब बने एक रेस्टोप पर रेस्टोप का नाम है देशी तिकड़ तो चैली एंदर चलते हैं और पेट का काम 25 करते हैं क्योंकि भूग बहुत जोलो शोलो से लग रही है वागी यह एकस्पैस वे देखो यह तो कहा रोड है रेस्टोप वाली उसके पीछे एकस्पैस वे बना रहा है जितनी बार भी इस पर आता हूना दिल बहुत यादा ख मेन्यू है तो आइटम तो काफी सारे अवेलेबल हैं बढ़ हमने इसमें से ओडर कर रहा है एक वेज थाली में कहा है और सबजी राइता राइस रोटी वगार सम बिल जाते हैं तो ठीक है एक खाली ओडर कर दी तो देख लो भई इदर अपनी थाली आगई जिसमें की खाना खाली है और खाना बढ़िया बना रखा आपको कैसे लगा खाना अचा रहा अच्छा अच्छा आं तो खाना खाली है पेटका काम 25 हो गया है अभी सफर को करें इंग बागी यार एक चीज देखके ना इस एकसर स्वेशा पर मेरा दिल बहुत ज्यादा खुश हुआ चाहिए वो एक्सप्रेस वे हो या फिन यहां पर बने रेस्टॉप या फिर वाश्रूम हो सारी चीज ना भाई फुली तरीके से मेंटेन और साफ सोधनी है लास्ट टाइम जब आया था तो एक्सप्रेस वे नए नवेली चीज़ तो सारे अच्छी लगती हैं लेकिन काफी टाइम बाद भी इस तरीके से देख के बाई दिल बहुत ज़्यादा खोश हो गया तो चलिए बस में चलते हैं पैसेंजर आ चुके हैं अगा तो जैसा आपको बतारा था नहीं कि इस बस में वाश्टूम भी मौजूद है ट्वालेट सीट देखने को मिल जाएगी सामने सिंक दिया किया है मिरर यहां पर मौजूद है इसके लावा AC बडूर यहां पर आपको देखने को मिल जाता है अग्से आपको बतातू जो यूरीनियल परपकस के लिए आपकी फादा होता है बस का बेवजाए दीछ में उचने का सीन होता है वह थोड़ा इससे कतम हो जाता है हाला कि टॉलेट नहीं है अगर वैक्यूम बायो टॉलेट में अप्डेट होने लग जाया ना बस इसमें तो बाइसा फिर और भी ज्यादा बढ़िया हो जाए क्योंकि वैक्यूम बायो टॉलेट में आपको पता है पानी कम हुटिलाइज होता है तो फॉलिंग स्मेल की तो अभी हम चल रहे हैं दौसा डिस्ट्रिक्ट में और पहुंच गए हैं उस पॉइंट पे उस टोल बूत पे या फिर उस इंटरचेंज पे बोल सकते हो जहां से हम एगजिट करेंगे जैपूर के लिए वैसे आपको बता दूँ यहां से जैपूर की दूरी करीबन 75 किलो तो जैसे डोसा टॉल हमने क्रोस कराना वैसी नीन आ गई थी अभी थोड़ी सी नीन खुली तो देखा कि जैपूर आगे तो सोचा कि आपको आपको अपडेट दे दे मैं तो और लेडी खाना खाके सो चुकी है मैं सोच रहों कि मैं दुपारा से सो जाता हूं और अब आप को मिलता हूं सीधा तब जब मेरे नेंद खुलते है क्योंकि नेंद ना बहुत जोलो शोलो जा रही है चरिये जी गुड़ नाइट गुड़ मॉर्निंग गुड़ मॉर्निंग फॉम भीलवारा राजस्थान तो टाइम हो रहा है सुबह के पांच बच के तीस मिनट बागी रात को जयापूर के बाद क्या नेंद आई है यार बहुत जबर्दस वारी नेंद आई है अब जाके सीधा नेंद खुली है वैसे बता दू जैपूर के बाद हम क्रॉस करते हैं इशंगर नसीरवाद बिजयनगर रायला और अब भी मौचे हैं भीलवारा बाकी भीलवारा के बारे में आपको बढ़ा दू भीलवारा को वस्त नगरी भी बोला जाता है क्योंकि टेस्टेल की जो इंडुस्ट्री है ना अब भी फैक्ट्रेय भी दिखाई देरी है कपडो के तो तो टाइम हुआ है छे बच के 32 मिनट और बस अभी पहुंच गई है चित्तोडगर देखरो वाइसो नजारे कितने शांदार है अरावली माउंटेन देजना चारो तरफ दिखाई दे दिए जैसे चित्तोडगर पहुंच गये हैं चित्तोडगर सिटी में और जो वह आप सा तो आप समने सुने ही होगी तो यह कुछ चित्तोडगर सिटी है वागे कर आप में से चित्तोडगर से वीडियो देख रहा है ना तो क्रमेंट करके बताओ और देखो क्योंकि चित्तोडगर बिल्पुल मद्यपरदेश के बौटर पे ही पड़ता है तो जैसे ऐसे एंपी के बौटर के पास हम आते आ रहे है ना तो अबिस ही वाद है कि भाई जलेभी और पोहा ना मिले सुछ शुकत ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि मद्यपरदेश में कुछ मिले ना मिले लेकिन सुबह पोहा और जलेभी आपको मिल जाता है तो वाईसा आपने कंड़कर साफ यहां पे जलेभी और पोहा लेके आरे हैं चित्तोडगर से और काफी अच्छा लग रहा है खारे में कोई फेमस दुकान दीगे हो हाँ क्या नावा दुकान का शान स्वागत है आप सभी का मद्यवर्देश में और स्वागत है आपका नीमच में टाइम होड़ा सुबह के आट बच के अटरा मिनट और रेस्टोप यहां पर करीबन 20-25 मिंट का होल्ड लिया गया रेस्टोप का नाम है संजोग रेस्टोएंट पिछली बार आया थे तो भी यहीं पर रुखे थे तो चलिए 15-20 मिंट का यहां पर ब्रेक लिया गया है फ्रेश वगरा हो लेते और थोड़ा नाश्टा पानी कर लेते और MP में सब जादा ब्रेक वायत में भाई पोह और जले भी मिलती है आजी कै लगना पोहा का टेस्ट अच्छा आजवाश्रों कैसे तो बड़ी प्रॉब्लमेटिक लगते जो रेस्टोप के वाश्रूम होता है वह साफसुत्रे नहीं होते तो यहां बड़ी दिक्कत हो जाती है बचनी क्या क्रते हैं तो उसमें भी काफी सारे रेल्वेस्टेशन पर ह वह साफसुत्रे नहीं मिलते हैं अशानी कि सब जगाया इसा होता है रेल्वेस्टेशन पर वाश्रूम साफसुत्रे होने चाहिए क्योंकि उससे ना जो जननी का एक्स्प्रीयंस है न वह पैसेंजर का थोड़ी साउं होता है हुआ है अजय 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 है वीडियो के मादम से कुछ लोगों को कहाना चाता हूं कुछ लोग क्या बहुत ज्यादा मिस्वेव करते हैं जैसे एक अनलाइन पैसंजर भी है कोई भी अगर जाम लग गया सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो देखो यार भाई भी वीडियो बनाते है बस इसकी वीडियो बनाते है बहीं का चैनल चेक करो उनको सब्सक्राइब कर लो चलो ठीक है सर मिलते हैं तो जी टाइम हुआ दस बच के तीर मिनट और मैं पहुंच गया हूँ मद्य परदेश के खुबसूर शहर बस यहां पर लग जाएगी दो वजे जिसमें हमारा सफर रहेगा मुंबई तर तो ऑपेटर इस पूरी जन्नी में सेम रहने वाला बस बीच में सुछ होने वाले तो वीडियो को यहां चोड़के बिल्कुल भी नहाना है क्योंकि यार अभी तो सफर और भी ज़्यादा जबर्दस होने वाला है मद्यापरदेश के खुबसूर नजारे में आपको आगे दिखाऊंगा महराज के खुबसूर नजारे दिखाऊंगा और मुंबई के नजारे तो वाई साब क्या ही गया न तो आदि से ज्यादा ज़नी हमारी समाफ्त हो चुकी अभी टिकट फेर के बारे में बात कर लें इस बर बस के टिकट आप बोग कर सकते हो रेडवस अभी बस पर एसके लावगन सुरके बारव कर सकते हो बागे दिस्क्रिप्सिप्शन में आपको एक अच्छा लगा आप से बहुत-बहुत मिलके तो देख लो यार कभी अशोक टेवल मंसौर के आफिस में आते हो तो यह कुछ स्टाफ देखने में में मिलेगा काफी अच्छा स्टाफ है बाकी बेंटने वरागी यहां पर काफी अच्छी कासी अरेंजमेंट करी हुई है तो ज हम आ गए हैं पशूपथिणाद भूमने यहां का फेमस मंदिर है कि किसीने मुझे बताया था कि एक नेपाल में और दूसर मंदीर यहां पर बाइंदिया में जो मारे मंसौर में तो दिको मला अभी आपने में घोम लिया उत्वा ता किसमत इतनी एक्छे कि कि तुरंद बा यह बाद में मिला है और पेले जो सब्सक्राइब अच्छा तो देख रहा बाई मंदिर कितना खोप सुरत पुना रखा है संदर मंदिर है नहीं है जी मांग ली विश एक विश मांगनी थे कितनी सारी मांगी है तो देखो इता नंदी जी है और ऐसी मानने तो होते कि नंदी है तो सोचा भी आपको दिखा दें कि अगर आप यहां पर आ रहे हो तो नंदी जी से भी जरूर आप मांग के जाओ अच्छा यह वाला जो मंदिर है यह पूरा सेक्शन उसके बाद बनाया जब यह अपना विराजीत हुए एक साल पहले तो यह नदी है शिवना नदी है न अच्छा आप क्या बता रहे थे कि जब बार बार आती है तो यह पूरा जो प्रांगण है पूरा एरिया पूरा बढ़ जाता है यह अच्छा काफी यार मतलब नदीरा काफी नीचे है अभी आप उसको देख के अडिया लगा पागे देखो दर घाट भी है सामने ना यह सा साथ यहां पर मौजूद है अर्शोक मनसोर ट्रेवल ग्रूप के कुछ ऑफिशल परसंट हलो यहां क्या ले क्या नाव है आपका और सर आपका अच्छा एक चीज बताइए सर जैसे भी तो हम दिल्ली मुंबई की जर्निया आज आज आपकी साथ कर रहे है आपकी बसके हमारी कंपनी की तैयारी यह है कि हम सबसे फर्स्ट पर गाड़ी चलाएंगे हमने वल्वो गुकरा रखी जो अभी सबसे इंडिया में सबसे टॉप मोडल की जो गाड़ी हैं वल्वो नाइन सीटबल गिरो वो सबसे फर्स्ट नमर पर हम ही चलाएंगे अच्छा दिल्ली और पूरे इंडिया में कोई भी ओपरेटर इस लाइन पर भी तक किसी लाया नहीं क्योंकि दिल्ली और मुंबई देश के सबसे बड़े दो पॉइंट है हमारी ही शेवा रहती कि सबको सारे पॉइंट सम जोड़ सके और क्या होता है ना टेन में देखो किसी को इतनी असान लगा बहुत ज्यादा सक्सेस्फुल हो तो जी टाइम हो गया तीन बच के तीस मिनट और करीबन साड़े प्वाश घंटे का यहां वेट करने का बात बस फानली आ चुकी है तो चलिए फटाफट से बस में बोर्ड करते हैं बैग में रख देते हैं फिर बागी बाते करते ह इस बस में भी वाश रूम है एक खोल के आपको दिखाएते हैं तो देखो ऐसा कुछ यह वाश रूम है चैपिए तो देख लो ऐसी कुछ यह बस है काफी शांतार है यह बस भी टूवाइवन का स्रीपर बद कमनेशन आपको देखने को मिल जाता है बागी तो सारी चीज से ब्लैंकेट यहां पर रहते हैं समान रखने कर रहा है इसी ब्लोर्स है पिलो यहां पर आपको दिये गए बच्छी मिलते हैं यह बड़ा शांदा लगा है असमें मुझे दर कुछ और स्टाफ हमारे साथ मौजूद है आशोग टैवल मर्सौर गूर्प का क्या ना में भी आ आपका भी आप क्या मैनेज़ करते हो और आप क्या मैनेज़ करते हो चलो भी अच्छा लगा आप से मिलगे बागी देखो चारजिंग साथ साथ ना इस बस में USB टाइप चारजिंग बोर्ड भी दिया गिए तो दोनों बसों का अगर कंपैरिजन करें ना तो पहली वाली ब सब्सक्राइब काफी बड़ा भी था इसमें साइस काफी चोड़ा है बागी लिगन ठीक है बस काफी अच्छी है नाइटिंग अच्छी हो रखिए कि अगा तो अब हम पहुंचे हैं जावरा और यह सामने आप जो प्लाइव पर देख रहे हो ना यह है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे फ्यूचर में अगर आपको कभी जावरा उज्जेन या फिर इंदौर आना होना तो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे से होते हुए इस इंटरचेंज के थू आप यहां पर असानी से पहुन सकते हैं वैसे जो विलेज है ना यह परता है बुटेड़ा तो इसको बुटेड़ा इंटरचेंज भी भोल सकते हैं बाकी अभी जो यह सक्षन है यह भी शुरू नहीं है लेकिन बहुत यसानी से उज्जेन, इंद और या फिर जावरा पहुंच जाने वाले हैं और क्योंकि मॉन्सून टाइम चलना है तो जन्री करने में एक हारा की आनन्द आथा क्योंकि रोड साइड ना हरे बने नजारे देखने को मिलते ही रहते हैं और उपर से बारिश हो जाए तो फिर क्या ही गहने तो जी टाइम होगे 6 बच के 30 मिनट हम पहुंच गए है और उज्जेन के बारे में आपको पता है कि अपने महाकालेश्वर जोते लिंग के लिए आपको बदा दूंकि शिव्ट के टोटल 12 जोते लिंग है उनमें से एक जोते लिंग यहां उज्जेन में स्थित है तो जी टाइम हुआ है साथ बच के 50 मिनट और बस पहुंची है अभी इन दौर को तो टाइम हुआ है दस बच के 50 मिनट बस ने फाइनली होड लिया है दिनर के लिए रेस्टोरेंट का नाम है निर्मल पैलेस फैमिली गार्टन रेस्टोरेंट और देखो टाइम से लेट जब बस रुखती है न खाने करें तो आदी भो किया वैसे मर जाती है अभी क्या करें या जाम इतना था दस बजे का टाइम था वैसे या रुकने का लेकिन दस पचास हो गए जाम की वैसे चलो कोई नहीं थोड तबे ठीक नहीं है क्या मैडम की तोड़ी सी तबे दिरबर हो जाए है खाना खाने का युमारीन का ज्यादा करनी रहा है वैच पुला हो तो खारो ना थोड़ी से क्या हो अब बुखाय हो रहा है क्या फीवर की तबाई खाले न बस में चटते ही आपको इतना लंबा ट्रे आधी प्लेट में लिखा लेगा लेगा और आधी भी इसमें रखे हो है कैसे है पुलाव खाने में ठीक है तो चलो इसको फिनिश करते हैं पटावट से तो जी खाना खाली है खाना बहुत ज़्यादा बढ़िया बना रखा तो पुलाव एक नमबर बना रखे थे और जो ब बस में चलते हैं और सफर को करते हैं कंटिन्यू गया वैसे तो नीन धा रही है तो रात को सोएंगे और जहां नीन खुलेगी वहां आपको थोड़ी बहुत अपडेट दे देंगे तो जी टाइम हुए रात के तीन बच के पांच मिनट और बस अभी रुकी है धूले क्रॉस करके बिसिकली डीजल फिलप यहां पर बस में किया जा रहा तो यह देखो यह सामने खड़ी है बस और यह है तो रात को अचानक से भी नींद खुल गई और नींद जब खुल गई तो देखा कि बस भाई सब खड़ी हुए तो सुचे कि एक बार अपको अपडेट दे दें कि हम पहुंच गए हैं महाराष्ट में सो वेलकम ओल आफ यू टू महाराष्ट तो जी टाइम हुआ है सुबे के 6 बच के 20 मिनट शिरोल नाम की जैए पर बस अभी रुखिया देख रहो यार क्या जम आजम भारीच हो रही है बाई सब देख रहे हो और काफी सारी बस यहां पर रुख रही है चोहान बस मैंने पहले भी ट्रेवल कर रहा जब मैं एक बार गया था इंदॉर से नाकपुर गया था चोहान बस में एक बार तो देख लो भाई ऐसा कुछ मौहल हो रहा है भी डावर पे रुखिया पांच जसमिन के लिए वाश्रूम के लिए गया तो पूरा गीला हो गया तो आपको अपडेट दे देता हूं तो रात को सो गया था न वावर झाया व बायआऊ जस को स सरना लगड़ वावर को एकुण dulत, को सुड़ तोुण बाड़ को ऊसके लिए खूरूम के लिए लिए ट सुभ़ू नालत है, नालत है, यदाना के लिए। अजय को कि कि मिल यृफ यृफ कि अच्छ मुट तो श Why यृफ तो देख लो टाइम हो आट बच के बारा मिनट और अभी हमने क्रोस कर आता थाने और यह जो रेड कलर आगा बांड़री देख रहे होना यह बेसिकली मुंबई की बांड़री है तो अभी हमने एंट्री कर लिए थाने से मुंबई में सो वेलकम आल आप यू टू मुंबई वैसे मुंबई में आपको बता दू अभी हम चल रहे हैं मुलूंद वाले एरिया में की गज़ा है तो स्वागत है आप सभी का बोरी बली मुंबई में मैं पहुंद विए अभी अपने होटल में और करीबन 42 गंटे का सफर करके हम पहुंचे हैं मुंबई क्यूंकि टाइम अभी हो रहा है नाइन ओक्लॉक और बाकी बात करें सफर की तो इस बार यह तो मैं बिल्कुल नहीं बोलू है कि सफर बहुत अच्छा रहा थोड़ सा कॉंप्लिकेट सफर तक कि आपको पता है कि मंद्स और में भी करीमा साड़े पांच घंटे हमें बस का वेट करना पड़ा अभी आप में से कुछ लोग यह बोलेंगे कि वाइसाब आप जैपूर से डिर्क बस ले सकते थे मुंबई के या फिर एहमदाबाद या करना पड़ना पड़ा है मारजन डखना पड़ता है क्योंकि सुचऑ करीमा एक देर गंटे के लिए थाह व मैं लगला और वाहा में बहुत तक राजाम लगावा तो वेटिंग टाइम लगा लेना पड़ता है हां मंसौर में हमें थोड़ी सा ज्यादा टाइम लग गया साड़े-5 घंटे तो उस वहें से जर्णी थोड़ी सी कॉंप्लिकेटिव और वीडियो के स्टार्टिक में आपको बताया था कि यह ज मंसौर से टाइम देखेना तो करीब अठारा घंटे मुंबई तक के हमें मंसौर से लगे हैं बागी बात करें बस के सफर कि तो बस का सफर कमफर्टेबल था क्योंकि अशोक मंसौर टैवल की बस जितनी भी रहते हैं सारी कमफर्टेबल लहती है हां वाश्रूम थोड़ से हो सकते हैं वेक्यों बाइट अपगेड हो जाए तो फिर क्या ही कहना थोड़ से अच्छे चूस करें जा सकते हैं यहां पर वाश्रूम थोड़ से और ज्यादा साफ सुत्रे हो और तो बागी जितनी जनी की डिटेल थी वह मैंने आपको बदाई दिये तो मैं तो बहुत ब फ्यूचर में वह बस लगाने भी वाले तो वाई इस चीज़ का तो मैं बेस अबरी से वेट करता हूं कि और भी जितने भी ऑपरेटर ना सब इस रूट पर बस लगाया और दिल्ली से मुंबई की जनी है वह करने में और भी ज्यादा मज़े आए तो मुंबई में आपने just लेकर और अजका दिन है कल का दिन है तो मुंबई बेसिकली आज थोड़को घूमने वाले इसके आगे बीप प्लैन बता ग्री tane बदे को से लगी आने बेंगो और बागी ये होटल देख लो काफी शांदार होटल है होटल डिवाइन इसका नाम है और दो हजार रुपे का चार्ज हमने पे कर रहा है दो लोगे लिए बोरिविली रेलवे स्टेशन के पास है तो कनेक्टिविटी की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इस ब्लोग को करते हैं यहीं रहा है और टेके लव और आप लियाद नहीं जाना अब अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर चानल करके जाना होता है चलीजी मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लोग में झाल आपरे च्ट वाइक शेडर शाव है जाव है जाएक शेयर वीडियो पसंद आप साइ़ और आप लाइक शेंगर श्रह चाहँ जाएके भीक चाहँ